Hi everyone, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi Rasoi by SJS। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं ढाबे स्टाइल पनीर की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, पनीर बनाने के लिए यहाँ पे 300 ग्राम पनीर ली हूँ, इसको क्यूब्स में काट ली हूँ। अब यहाँ पे एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। उसके बाद पनीर को थोड़ा सा इसमें फ्राई करेंगे। पलटते पलटते इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो यहाँ लटते पलटते ही करेंगे, नहीं तो एक साइड से जल जाएंगे। दोनों साइड से लटते पलटते इसको करना है। यहाँ पे दो पिंच लाल मिर्च, दो पिंच हल्दी पाउडर, दो पिंच गरम मसाला, आधा चम्मच कसूरी मेथी, दो पिंच किचन किंग मसाला, दो पिंच चाट मसाला है। इसको इसमें डाल देंगे मसालों को। बारीक कटी हुई धनिया है, इसे भी इसमें मिला देंगे अच्छे से। मसालों को इस टाइम भुनने से पनीर के साथ पनीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप पनीर फ्राई करते समय मसालों को ज़रूर ऐड करें थोड़ा सा, इससे पनीर का टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का हल्का दोनों साइड से पनीर फ्राई हो चुकी है। अब इसे साइड रखेंगे। यहाँ पे एक पतीले में दो से तीन चम्मच तेल, एक चम्मच बटर, एक चम्मच दरदरा कुटा मसाला है, आधा चम्मच जीरा, दो चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन इसमें डालेंगे। थोड़ा सा मसालों को पहले भून लेंगे, उसके बाद बारीक कटा हुआ लहसुन दो चम्मच है, बारीक बारीक काट कर ही डालना है, या तो आप चाहें तो उसे कूट कर भी डाल सकते हैं। दो चम्मच अदरक है, इसे भी बारीक बारीक काट लिए हैं। तो इन सबको थोड़ी देर तक भून लेंगे। और यहाँ पे दो प्याज है बारीक कटा हुआ, प्याज को नरम होने तक थोड़ा सा पकाएंगे इसे चलाते हुए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं प्याज नरम हो चुकी है, थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है। और यहाँ पे दो टमाटर को कद्दूकस कर ली हूँ, आप चाहें तो इसे बारीक बारीक काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं कद्दूकस की हूँ। मीडियम साइज़ का दो टमाटर था। इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे तेल सेपरेट होने तक। और यहाँ पे कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। तो एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच किचन किंग मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला है, दोनों एक ही में लिए थे, एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच गरम मसाला, टू टेबल स्पून कुटा यहाँ पे इसको मिला देंगे सारे मसालों को, थोड़ी देर तक इसे भून लेंगे अच्छी तरह से ताकि मसालों का कच्चापन दूर हो जाए। थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को भून लेंगे ताकि मसाले फूलकर अच्छी तरह से भुन जाएंगे। तो अब देख सकते हैं मसाले भून रहे हैं। थोड़ी देर तक इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भुनना है। हाई फ्लेम पे मसालों को ना भूनें फ्रेंड्स। यहाँ पे देख सकते हैं तेल सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पे आधा कप कुक Tomato पेस्ट है, ये होममेड कुक Tomato पेस्ट है, इसको ऐड कर देंगे। कुक Tomato पेस्ट की रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हैं। चार हरी मिर्च है जिसको बारीक बारीक काट कर डाली हूँ। हरा धनिया, आपको ज़्यादा तीखा पसंद ना हो तो यहाँ पे हरी मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्वादानुसार नमक। पानी डालकर थोड़ा सा मसालों को भुनेंगे। पानी डाल डाल कर ही भुनेंगे फ्रेंड्स, ताकि मसालों का सारा कच्चापन दूर हो जाएगा। और आप देख सकते हैं जैसे जैसे मसाले भून रहे हैं वैसे वैसे इसका कलर बहुत ही प्यारा आ रहा है मसाले का। और यहाँ पे तेल भी सेपरेट हो चुका है। दो चम्मच भुना तिल पाउडर है, सफ़ेद तिल है, तो आप इसे ज़रूर ऐड करें। पहले ड्राई रोस्ट करके बिना तेल घी का रोस्ट कर ली हूँ, उसके बाद मिक्सर में पीसकर पाउडर बना ली हूँ। थोड़ा सा पानी डालकर तिल को भी थोड़ी देर तक और भुनेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ही पानी मैं ऐड कर रही हूँ, कई बैच में कर चुकी पानी ऐड। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, और फ्रेंड्स जितना भी मैं पानी डाली हूँ ये गर्म पानी है, तो आप ठंडा पानी का यूज ना करें। और यहाँ पे घी है दो चम्मच। घी से सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो इस स्टेज पर दो चम्मच घी ज़रूर डालें। यहाँ पे दो बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर ऐड की हूँ, इसे भी थोड़ी देर तक भून लेंगे। सारे चीज़ को दो से तीन मिनट तक भुनना है मीडियम फ्लेम पे। फिर से वापस यहाँ पे आधा कप पानी डालेंगे और मसालों को अच्छी तरह से यहाँ पे भून लेंगे। यहाँ पे मसाले भुन चुके हैं। अब यहाँ पे पनीर कद्दूकस कर देंगे। वन फोर्थ कप है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सब्ज़ी का कलर बहुत ही प्यारा आया हुआ है और इस सब्ज़ी को आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत स्वादिष्ट बनती है। दो चम्मच टोमेटो केचप है, इसे भी डालकर थोड़ी देर तक मिला देंगे, अच्छे से भून लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर चैनल पे पहली बार आए हों हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और यहाँ पे पानी ऐड कर देंगे आप, जितना आपको ग्रेवी थिक चाहिए और पतली उस हिसाब से आप पानी रख सकते हैं। कितना गाढ़ी कितनी पतली रखना है वो आपकी चॉइस है, लेकिन बहुत ज़्यादा पतली भी ना करें। और यहाँ पे फ्राई किया हुआ पनीर डाल देंगे। पनीर को मिलाकर दो से तीन मिनट तक इसे भी पकाएंगे, मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है फ्रेंड्स। तो इस रेसिपी को तो ज़रूर ट्राई करिएगा, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाई हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये पनीर इस तरीके से। और यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया थोड़ा सा डाली हूँ और इसे ढककर दो से तीन मिनट तक पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुका है और पनीर भी यहाँ पे पककर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी ग्रेवी की ऐसे ही रहेगी तो परफेक्ट है। तो इससे ज़्यादा आप पतली ना करें, नहीं तो खाने का मज़ा नहीं आएगा उतना अच्छा। बहुत ही स्वादिष्ट बनी हुई है पनीर, आप देख सकते हैं इसका कलर भी और टेस्ट में तो पूछिए मत, एक्सीलेंट है। ये पनीर बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। यहाँ पे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके भी बताना कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। आपके एक कमेंट से मुझे जो मोटिवेशन मिलता है उसी मोटिवेशन से मैं इतनी नई नई रेसिपी लेकर आप लोग के साथ आती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप मुझे सपोर्ट करिए, मैं ऐसे ही नई नई रेसिपी लेकर आती रहूँगी। हरे मर-, हरी मिर्च है, थोड़ा स्लिट कर लिए हैं इसे, इसे भी रख देंगे यहाँ पे। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी हुई है फ्रेंड्स, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और देख सकते हैं इसका कलर और टेस्ट, ग्रेवी भी बहुत ही शानदार बनी हुई है। तो इसे ट्राई करना तो बनता है। इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।